भाइयों बहनों नमस्कार, all India anganwadi news channel में आपका स्वागत है। चैनल से जुड़ने के लिए नीचे दिख रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर आपको सबसे पहले क्लिक करना है, फिर साइड में एक नोटिफिकेशन बेल यानी घंटी बन के आएगी, उस पर जब आप दबाएंगे तो तीन घंटी आपको दिखेंगी, जिनमें सबसे ऊपर आल वाली घंटी आप लोगों को दबा लेनी है। भाइयों बहनों नमस्कार, all India anganwadi news channel की आज सुबह की सच्ची खबरों में आप सबका स्वागत है। सभी लोग एक बार जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, उसके बाद पूरा वीडियो जरूर देख लेना। आपको कैसा लगेगा अगर कोई हमारी आंगनबाड़ी बहन बेचारी इस शीतकालीन जो है इतनी ठंड में और सेंटर पर जो है बैठ के बैठी हो और अचानक उनकी डेथ हो जाए तो आपको कैसा महसूस होगा? जी हां, आपने सही सुना, ऐसा ही एक वाक्य हमारे साथ बिहार के मुजफ्फरपुर जिले से देखने को मिला है। यहां पर आपको बताना चाहेंगे, एक बहन है अनीता बहन जो मुजफ्फरपुर से आती हैं, उन्होंने जानकारी भेजी कि भैया जी मैं नमस्ते, मैं अनीता यादव आंगनबाड़ी सेविका मुजफ्फरपुर बिहार साहबगंज सतना से हूं और आज मेरे यहां एक सेविका उनका डेथ हो गया है ठंड के कारण, वो भी अपने सेंटर पर ही। तो आप समझ सकते हैं इन शब्दों को कितना दुख हुआ ये जान करके कि शीतकालीन अवकाश में जो है ठंड के कारण सेंटर पर ही एक सेविका बहन का निधन हो गया है। और ये तस्वीर आप यहां पर देख पा रहे हैं, बाकायदा बिहार में बहनों की जो ड्रेस है वो भी आप यहां पर नोटिस कर पा रहे होंगे और बहन ड्रेस पहने ही है, सेंटर पर बैठी थी, ठंड के कारण निधन हो गया। तो ये जान करके बहुत ही दुख हुआ है और मैं आग्रह करता हूं बिहार सरकार से कि आंगनबाड़ी सेंटरों को बंद करने का वो भी आदेश निकालें। अभी हमारे पास उत्तर प्रदेश में आंगनबाड़ी सेंटरों को बंद करने का आदेश ये आ चुका है। उसके पहले आपको बताना चाहेंगे हमारी इन बहन की आत्मा की शांति के लिए सभी भाई बहन एक बार कमेंट बॉक्स में ओम शांति जरूर लिखना। और हां, वहां जो जिम्मेदार लोग हैं, चाहे वो अधिकारी हो चाहे वहां के यूनियन वाले हों, तो वो इन बहन को जो है यहां पर न्याय दिलवाएं, इनके परिवार को आर्थिक मदद पहुंचाई जाए, क्योंकि ड्यूटी पर बैठे हुए बहन का निधन हुआ है और वो भी जब आपको पता है जगह जगह शीतकालीन अवकाश के लेटर निकल रहे हैं और फिर भी हमारी सरकारें ऐसे भीषण ठंड में हमारी बहनों को मरने के लिए छोड़ देते हैं। तो यहां पर विभाग इसका खामियाजा भुगते और बहन के परिवार को आर्थिक मदद जो विभाग दे, इसके बारे में जो आप सब थोड़ा प्रयास अपने अपने स्तर से वहां पर जरूर करना। इधर बात करते हैं, यहां पर एक सरकारी आदेश उत्तर प्रदेश में जारी हुआ है। तो उत्तर प्रदेश के जो भी भाई बहन वीडियो देख रहे हैं कृपया सुन लेना। यहां पर अवनीश कुमार अवस्थी अपर मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन से जो हैं, उन्होंने एक सरकारी आदेश निकाला है 5 जनवरी को कल, और ये आदेश में लिखा गया है कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए ग्रेडेड रिस्पांस के संबंध में दिशा निर्देश। साथ ही साथ उन्होंने तीन निर्देश भेजे हैं। कितने? तीन। तो तीनों निर्देशों को आपको पढ़कर के सुना रहे हैं, ध्यानपूर्वक सुनिए। पहला है कक्षा 10 तक के सभी शैक्षणिक संस्थान दिनांक 6 जनवरी से 16 जनवरी तक पूर्णतः बंद रहेंगे। 6 जनवरी यानी आज, आज से 16 जनवरी तक कक्षा 10 तक के सभी शैक्षणिक संस्थान पूरी तरह से बंद रहेंगे, परंतु शैक्षणिक संस्थानों द्वारा ऑनलाइन कक्षाएं जारी करना सुनिश्चित किया जाएगा। तो अपना शैक्षणिक संस्थान वाले ऑनलाइन क्लास चालू करेंगे, बाकी पूरी तरीके से शैक्षणिक कार्य बंद रहेंगे। इधर दूसरा आया है कक्षा 11 एवं 12 की जो ऑनलाइन कक्षाएं चलेंगी एवं 15 से 18 वर्ष तक के जो बच्चे हैं, जो छात्र छात्रा हैं, विद्यालय में वैक्सीनेशन कैंप लगवा करके टीकाकरण की व्यवस्था सुनिश्चित की जाएगी। टीकाकरण के लिए छात्रों को विद्यालय आने की अनुमति होगी। तो विद्यालय में टीकाकरण वाला प्रोसेस चलेगा। जो कक्षा 11 से 12 वाले हैं उनकी ऑनलाइन कक्षाएं चलेंगी, लेकिन 15 से 18 वर्ष के बीच के जो छात्र हैं उनको वैक्सीनेशन के लिए जो है अपने विद्यालय जाने की अनुमति है टीका लगवाने के लिए। अब इसके बाद में जो नीचे लिखा हुआ है तीसरा पॉइंट, वो है आंगनबाड़ी बहनों आप सबके आंगनबाड़ी केंद्रों के लिए। तो इसमें लिखा है कि प्रदेश के सभी आंगनबाड़ी केंद्र बंद रहेंगे। कितने? प्रदेश के सभी। तो उत्तर प्रदेश के सभी आंगनबाड़ी केंद्र बंद रहेंगे, परंतु बच्चों को अनुपूरक पुष्टाहार सामग्री उनके आवास पर उपलब्ध कराया जाना सुनिश्चित किया जाएगा। तो साफ शब्दों में यहां पे कहा गया है कि प्रदेश के सभी आंगनबाड़ी केंद्र बंद रहेंगे, लेकिन जो अनुपूरक पुष्टाहार है, जो सामग्री है, वो उनके आवास यानी घर तक जो है पहुंचाई जाएगी। तो ये चीज है। बाकी आंगनबाड़ी केंद्रों को बंद करने का आदेश में लिखा हुआ है। इसमें यह नहीं लिखा कि आंगनबाड़ी केंद्रों पर सिर्फ बच्चे नहीं बुलाने हैं, आंगनबाड़ी केंद्रों को खोलना है, आंगनबाड़ी केंद्र पर कार्यकर्ती मौजूद रहेंगी, ऐसा कुछ भी इसमें नहीं लिखा है। इसमें लिखा है साफ साफ कि प्रदेश के सभी आंगनबाड़ी केंद्र बंद रहेंगे। तो आंगनबाड़ी केंद्रों को बंद रखिए प्रदेश के, और साथ ही साथ जो है कब तक, 16 तक। उसके बाद जैसे ही डेट बढ़ेगी तो फिर आपको सूचित किया जाएगा। इधर अवनीश कुमार अवस्थी अपर मुख्य सचिव ने लेटर जारी किया है, लेकिन हां पुष्टाहार का जब वितरण होगा तो आप घर घर वितरण करेंगी, आंगनबाड़ी केंद्रों पर नहीं, यह भी आदेश में लिखा हुआ है। तो अब आप लोगों को शीतकालीन अवकाश यहां पर उत्तर प्रदेश में दिया गया है। आगे देखिएगा, यहां पर स्वदेश लता बहन आती हैं हाथरस जिले से, उन्होंने एक जानकारी भेजी है कि इसके बारे में भी जानकारी दें। तो इसमें लिखा गया है जो है फॉर आर एस जो है तीन हजार रुपया पेंशन। तो ये एक मैसेज इनके फोन पर बहन के शनिवार को आया है एक बजकर तैंतीस मिनट को दोपहर में। अब इसमें लिखा है यहां पर प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन जो पेंशन योजना है, और यहां पर आप देखिएगा उसके तहत लिखा हुआ है ये, तो मानधन डॉट इन पर विजिट करो, ये सीएससी सेंटर पर मंथली कंट्रीब्यूशन स्टार्ट फ्रॉम जो है रुपए पचपन, ऐसे यहां पर लिखा गया है। तो अब ये नहीं बहन को पता है कि यहां पर इसकी पुष्टि नहीं हो सकती ये तीन हजार रुपया इनके आए हैं या केवल और केवल प्रचार प्रसार के लिए गवर्नमेंट इस तरह से फोनों पर मैसेज भी भेजा करती है। जैसे आप लोगों ने देखा होगा कई जो है मैसेज फर्जी के आते रहते हैं, ये करो तो इतने रुपए, वो करो तो इतने रुपए। तो हो सकता है ये जानकारी के उद्देश्य से हो, ये भी हो सकता है ये पैसा हो। अब बहन ने पूरा तो नहीं भेजा, क्योंकि जब बैंक से मैसेज आते हैं तो उसमें जो है इतना ज्यादा तामझाम नहीं होता और ऊपर लिखा भी होता है जिस भी बैंक में अकाउंट होता है तो उससे मान लो इंडियन बैंक में अकाउंट है तो मैसेज के ऊपर टाइटल में जो है यहां पर I N D ऐसे करके लिख करके आ जाता है। तो यहां पर इस तरह से, तो यहां पर ये इससे तो स्पष्ट नहीं होता। तो कृपया बैंक जाकर के अपने अकाउंट में बहन जिनका भी ये आया है वो चेक कर लें और फिर हमको बताएं कि आपके खाते में तीन हजार रुपए आए हैं या नहीं आए हैं। अगर आए हैं तो वो पैसे यहां पर ये हम बता सकते हैं प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन पेंशन योजना के बताए जा रहे हैं। लेकिन अब यहां पर यह भी जरूरी नहीं है ये पैसा आपके अकाउंट में आया हो, ऐसा हमारा अनुमान है। ये केवल प्रचार प्रसार के लिए मोबाइल पर मैसेज स्वरूप आपके ये आया होगा, ये पैसा नहीं होगा। अगर आया है तो अच्छी बात है, एक बार चेक कर लीजिए और कंफर्म हो जाएगा। आगे बात करते हैं, यहां पर आप देख सकते हो सुधा मौर्य बहन आजमगढ़ से आती हैं और इन्होंने कहा है सुधांशु भैया अपने चैनल के माध्यम से जरूर दिखा दीजिएगा। ये जो है यह मैं घर के हैं और ये जो सुधा मौर्य, इस तरह से उन्होंने लिखा, यानी ये इनके घर के होंगे, ये वो कहना चाहती हैं। गुमशुदा की तलाश है, नाम जो है नमन दीक्षित है, पिता सत्येंद्र दीक्षित है, ग्राम इनका लोहरिया नगर है, पोस्ट इनका जो है मेहनगर है, थाना मेहनगर है, जिला जो है आजमगढ़ है, हुलिया इनका रंगोरा है, उम्र उन्नीस साल है और यहाँ पर लंबाई जो है पांच फुट ग्यारह इंच है। पहनावा इनका आसमानी शर्ट, ब्लू जींस और क्रीम कलर। देखो पहनावे तो समय के साथ बदल जाते हैं। अब यहां पर दिनांक जो तीन एक दो हजार बाईस को घर से ये बाहर गए हैं। कब? तीन जनवरी को। अभी अभी ये बाहर गए हैं, कुछ दिन दो दिन ही हुए हैं। बाइक से जो यहां पर बॉक्सर ब्लैक जो है वापस नहीं आए, जिसका नंबर बाइक से बॉक्सर ब्लैक, ये क्या लिखना का मतलब है इनका, तो जो भी हो फिलहाल के लिए इनकी बाइक का नंबर वंबर शायद दिया हुआ है नोट, जिस किसी जो है सज्जन व्यक्ति को या लड़का दिखाई दे तो पता चले तो सूचना देने की कृपा करें। मोबाइल नंबर भी इधर आया है इनके घर वालों का, इधर थाना प्रभारी जो मेहनगर के हैं उनका भी नंबर आया है। तो आप चाहें तो अगर किसी को ये दिखे तो इन नंबर पर सूचना कर दे या हमें भी जो है व्हाट्सएप से आप बता सकते हो। इधर बात करते हैं, अब चलते हैं आगे। तो यहां पर आप देख सकते हो कुसुमलता बहन आती है बुलंदशहर से और इन्होंने अपने वहां से एक ये मैसेज भेजा है। सुधांशु भैया नमस्ते भैया, ये श्रमिक कार्ड और ई श्रमिक कार्ड किया जो अलग अलग है? नहीं, श्रमिक कार्ड वही आपके श्रम कार्ड जो बन रहे हैं ना, ई श्रम पोर्टल से बन रहे हैं। ई श्रम जो है पूरा उनका पोर्टल का नाम है और बाकी श्रम कार्ड यही श्रमिक कार्ड जो आप सुन रहे हो। तो ये इनका कहना है कि ये आएंगे, आ, हमारा तो कई जो है श्रमिक कार्ड है, हमारा पैसा नहीं आया है बुलंदशहर की आंगनबाड़ी। तो देखो करोड़ों में जो है यहाँ पर श्रम कार्ड बने हैं, करोड़ों में लाभार्थी हैं ये वाले। तो ऐसे में अभी करोड़ों को नहीं भेजा गया है। मैंने कहा है पहले चरण में कुछ ही लोगों को भेजा गया, कुछ एक करोड़ से साथ कुछ ऊपर है। अब आप समझ सकते हैं ना इन बातों को। बाकी के जो हैं उनको द्वितीय चरण में सरकार भेजेगी, इसके बारे में जानकारी चैनल पर ऑलरेडी दी जा चुकी है, शायद आपने नोटिस नहीं किया। तो अब यहां पर ध्यान देना, दूसरे चरण का भी इंतजार करना, हो सकता है पहले चरण में ना आया हो, दूसरे चरण में आ जाए। तो यहां पर जो भी है, ये जो सच्चाई है वही आपको बताई जा रही है। कमर जहां बहन आती है मेरठ से, और देखिए किस तरीके से हमारी बहनों को इस तरह जो है प्रताड़ित किया जा रहा है। लिखा है ये आदेश हमारे सीडीपीओ ने व्हाट्सएप पर डाला है, भैया आप ही बताएं कि हम इतने पैसे कहां से लाएंगे, और हर लाभार्थी के लिए पोस्ट ऑफिस से डाक टिकट लगा करके लिफाफा खरीदें और जबरदस्ती लाभार्थियों से यहां पर लिखवाएं, और हम जो है यहां पर खरीद कर दें भी जो है यहां पर तो कोई लिखने को तैयार नहीं है, हमारे साथ जो है यहां पर झगड़ा करते हैं, आप ही बताएं कि यहां पर हम क्या करें। इस तरह से बहन की ये समस्या आ रही है। दरअसल इसमें लिखा है ये एक ये नोटिस टाइप का ले जा करके लाभार्थियों को देना है और ऊपर इसमें लिखवाया जा रहा है बाकी तरफ से जबरदस्ती कि लाभार्थियों को जो है यहां पर सब कुछ मिल रहा है। इसमें लिखा है पोस्ट ऑफिस में मिलेगा, पर लाभार्थी के द्वारा लिखवा करके ऊपर दिए गए एड्रेस पर भेजना है। इस तरह से बहन को बोला जा रहा है कि ये जो है पर्ची टाइप की, इस पर डाक टिकट लगाओ और पोस्ट ऑफिस से भेजो और हर एक लाभार्थी से लिखवाओ। लिखा है देखो, श्री नरेंद्र मोदी जी माननीय प्रधानमंत्री लोक कल्याण मार्ग नई दिल्ली। लिखा है मेरा नाम जो भी है वो और मैं इतने का निवासी हूं, लाभार्थी इसमें करेगा लिखेगा, लेकिन खर्चा कौन करे, आंगनबाड़ी करे, ऐसा विभाग कह रहा। लिखा है माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा चलाई जा रही पोषण मिशन योजना के लिए मैं उनका कोटि कोटि धन्यवाद करता हूं, इस योजना से मुझे बहुत लाभ हुआ है, धन्यवाद। और लाभार्थी का नाम और पता, मोबाइल नंबर ऐसे करके बोल रहे हैं ये करवाओ, जो कि सरासर गलत है। आंगनबाड़ी अपनी जेब से ये इन पैसों को जो है क्यों बर्बाद करें, विभाग खुद ही उनका मानदेय नहीं दे पा रहा है, अल्प मानदेय दे रहा है, सम्मानजनक पैसा नहीं मिल पा रहा है, और ये भी खर्चे विभागीय कार्यों में आंगनबाड़ी अपने मानदेय से क्यों करें, ये सवाल है। इधर देखिए सूरजकली बहन रायबरेली से आती हैं और उन्होंने लखनऊ से जारी एक आदेश भेजा है, बहुत ही बढ़िया है। आपको बता दें राजस्व लेखपाल मुख्य परीक्षा से जुड़ा हुआ विज्ञप्ति निकल गया है। ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा करना प्रारंभ होने की जो तिथि है ऑनलाइन आवेदन की वो सात जनवरी से है। तो कल से उत्तर प्रदेश में आप जो है यहां पर आ, जो लेखपाल भर्ती है राजस्व लेखपाल के पदों पर वो आ चुकी हैं। कल से ऑनलाइन आवेदन सात जनवरी से आप कर सकते हो। अंतिम तिथि 28 जनवरी है और आवेदन में संशोधन की जो तिथि है वो चार दो दो हजार बाईस रखी गई, यानी चार फरवरी रखी गई है। तो यहां पर आपको बता दें इसमें सारी चीजें यहां पर लिख करके भेज दी गई हैं। तो यहां पर अपना ध्यान देना कि 28 तारीख तक आप लोग आवेदन कर लो और फीस वीस अपनी जमा कर लो और यहां पर इन चीजों को ध्यानपूर्वक सुन लेना, प्रिंट आउट भी अपना निकलवा करके रख लेना। इधर बात करते हैं, यहां पर अगर आपने पीटी का एग्जाम दिया है तभी आप इसमें जो परीक्षा में बैठ पाएंगे, अन्यथा नहीं। लिखा गया है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ के विज्ञापन संख्या ये लेखपाल मुख्य परीक्षा, इसके अंतर्गत जो है यहाँ पर राजस्व लेखपालों के कितने पद हैं, आठ हजार पचासी पद हैं। इन्हीं पदों पर चयन हेतु भारत के नागरिकों से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। तो भाइयों बहनों, आठ हजार सौ पचासी पद हैं टोटल राजस्व लेखपाल के, और यहां पर इतने पदों पर भर्तियां आई हैं। शॉर्ट लिस्टिंग के लिए जो है यहां पर पीईटी का एग्जाम जो है उसके स्कोर के आधार पर ही जो है किया जाएगा, और यहां पर प्रतिभाग हेतु केवल वही अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं जो प्रारंभिक परीक्षा अर्हता में सम्मिलित हुए हैं। उन्हें आयोग द्वारा स्कोर कार्ड भी यहां पर वैध संख्यात्मक स्कोर के साथ जारी किया गया है, परंतु यह कि जब तक आयोग स्तर से जांच के अधीन औपबंधिक और श्रेणियों के यहाँ पर कुछ निर्णय नहीं लिए जाते तब तक श्रेणियों के अभ्यर्थियों को भी आयोजित की जाने वाले विभिन्न मुख्य परीक्षा में आवेदन की औपबंधिक रूप से अनुमति इस पर जो है प्रतिबंध के साथ प्रदान की जाती है। ऐसे अभ्यर्थी की मुख्य परीक्षा हेतु शॉर्ट लिस्टिंग व चयन संबंधी अग्रेतर कार्रवाई आयोग द्वारा की जा रही है। जांच के परिणाम निर्णय के अधीन होंगे। तो ऑनलाइन आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों के लिए कुछ सूचनाएं वूचनाएं भी दे दी गई हैं। U P triple S C dot G O V dot in website के माध्यम से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। तो यहां पर आपको बता दें, ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया है, अन्य किसी माध्यम से आवेदन स्वीकार्य नहीं है। आवेदन की प्रक्रिया के बारे में भी लिखा गया है कि यहां पर आप लोगों को कि यहां पर अर्हता जो है वो आपकी जो भी यहां पर लिखा गया आयु सीमा के अंतर्गत आएंगी तो उनको भी यहां पर ध्यान देना है। तो अब हम आयु सीमा पर भी चर्चा कर लेते हैं। तो यहां पर अभी उसी की तरफ हम बढ़ रहे हैं, उससे पहले आप यहां पे देख सकते हो पीईटी के बारे में लिखा गया है। तो पीटी में इसमें लिखा है कि अभ्यर्थी प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 के रजिस्ट्रेशन नंबर, जन्म तिथि, लिंग, उत्तर प्रदेश का मूल निवासी, साथ ही साथ श्रेणी संबंधी विवरण, ये सब भरकर के आवेदन हेतु लॉगिन करना है। ओटीपी के माध्यम से अभ्यर्थी जो है अर्ह परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन नंबर, मोबाइल नंबर ये सब डालेगा, ओटीपी के माध्यम से लॉगिन करेगा। तो यहाँ पर आपका पीटी में जो है वो क्वालिफाई होना जरूरी है, अच्छे मार्क भी होने चाहिए, नहीं कि जो आपने पीटी का एग्जाम दिया और आप उसमें दस पांच नंबर लेकर के आए हैं और पास वास है ही नहीं, तो फिर उससे भी परसेंटाइल उसमें भी कुछ नहीं होने वाला। तो ठीक ठाक हो तभी ये सब होगा। और जिन्होंने जो है पीटी दिया ही नहीं है तो उनके लिए तो यहाँ पर सोचना भी बेकार है। तो इस तरह से आप यहाँ पे देख सकते हो। तो ये आपके राजस्व लेखपाल के पदों पर जो भर्ती आई है यूपी में, उसके लिए कल से ऑनलाइन आवेदन हो जाएंगे। बाकी आपको आगे थोड़ा और ले चलते हैं, जैसे बात करते हैं इस वाले प्रारूप पे आवेदन फीस शुल्क के बारे में। तो यहां पर जो अनारक्षित सामान्य वर्ग के हैं आवेदन फीस उनके लिए जीरो है। और जो है यहाँ पर ऑनलाइन प्रक्रिया फीस जो है यहाँ पर पच्चीस रुपया है। तो यहाँ पर मतलब फीस विभाग नहीं ले रहा है। अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए भी जो है यहाँ पर कितनी पच्चीस रुपया भी ऑनलाइन प्रक्रिया फीस है बस, बाकी आवेदन फीस यहाँ पर नहीं ली जा रही है। तो सबके लिए चाहे किसी भी यहाँ पर श्रेणी से आते हो, किसी से भी कोई शुल्क नहीं है आवेदन फीस के तौर पर, सिर्फ ऑनलाइन प्रक्रिया फीस शुल्क है पच्चीस रुपया, जो कहीं भी जितने कोई पचास में जो है यहाँ पर फॉर्म भरता है, कोई पच्चीस में, जैसे भर रहे हो आपके वहां, वो आप पर डिपेंड करता है। इधर बात करते हैं स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित जो है भूतपूर्व सैनिक हैं, महिला अभ्यर्थी हैं, इनके लिए क्रमांक एक से चार तक उल्लिखित उनकी मूल श्रेणियों के अनुसार फीस शुल्क देय होगी। तो यहां पर आप सब इन चीजों को देखें और थोड़ा ध्यान दें।
तो अब बात करते हैं यहाँ पर, बाकी आपको अधिक जानकारी जहाँ से आप फॉर्म को ऑनलाइन करवाएँगे वहाँ से भी मिल जाएगी। तो आप थोड़ा ध्यान इस साइट पर भी दे देना, स्वयं से फॉर्म को ऑनलाइन करने मत बैठ जाना, क्योंकि जाना वहीं जहाँ पर ज़्यादा फॉर्म ऑनलाइन हो रहे हो, ताकि उनको हर एक जानकारी इसमें हो और ताकि कोई भी वो गलती ना दोहराएँ, ताकि आपका कोई दिक्कत हो। आवेदन पत्र में संशोधन किस किस तरह के हो जाएंगे वो आपको एक बार हम बता देते हैं। तो नाम में वर्तनी की अगर गलती होगी तो हो जाएगा, पिता के नाम में वर्तनी की गलती होगी तो हो जाएगा, पत्राचार का पता अगर गलत है तो सही हो जाएगा, अन्य व्यक्तिगत विवरण जैसे ईडब्ल्यूएस एवं क्षैतिज आरक्षण की श्रेणी, तो वो सब यहाँ पर वो सब हो जाएगा, जाति की श्रेणी ये सब हो जाएगा, लिंग जेंडर वो हो जाएगा, आवेदन में अनिवार्य अधिमानी अर्हता संबंधी दर्ज किया गया विवरण ये भी सही हो जाएगा। आवेदन पत्र में संशोधन एवं विज्ञप्ति में उल्लिखित संशोधन की अंतिम तिथि चार फरवरी रखी गई है, तो उसके बाद में यहाँ पर फिर संभव नहीं होगा संशोधन। तो पदों का विवरण भी यहाँ पर दे दिया गया है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो। राजस्व परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ से लेखपाल के पद, सैलरी आपको बता दें वेतनमान जो है आपका और ग्रेड पे सब लगा करके लिखा हुआ है यहाँ पर कि 5200 से लेकर के 20200 और ग्रेड आपका वेतन 2000 अलग से, तो यहाँ पर आप समझ सकते हो। आयु न्यूनतम जो है अधिकतम वर्षों में 18 से 40 वर्ष, तो 18 न्यूनतम और 40 अधिकतम, बाकी पीटी भी पास होना जरूरी। अनारक्षित वर्ग के लिए देखिएगा यहाँ पर पद है 3271, अनुसूचित जाति के पद है 1690, अनुसूचित जनजाति के पद है 100 यहाँ पर बावन, अन्य पिछड़ा वर्ग के जो पद हैं वो 2174 हैं। आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए ईडब्ल्यूएस का आरक्षण और उनके लिए सात सौ अट्ठानवे पद अलग हैं। कुल पद यहाँ पर आठ हजार पचासी हैं और स्थायी अस्थायी यहाँ पर जो है पदों के बारे में अभियुक्ति में कॉलम में दिया गया है। तो इस तरह से आपने पदों के बारे में भी जान लिया। अब जिनको भी फॉर्म ऑनलाइन करना है वो भाई कर सकते हैं। बाकी देखिएगा विभाग का नाम लिखा हुआ और ये लेखपाल का पदनाम, साथ ही क्षैतिज आरक्षण के बारे में भी प्रारूप आया है। तो इसमें दृष्टिहीनता एवं कम जो है यहाँ पर दृष्टिहीनता के लिए जीरो जीरो अंक, इसमें अंक यहाँ पर नहीं है। बाधिर और श्रवण शक्ति के हाथ से यहाँ पर कुछ लिखा हुआ एक सौ दो, ऐसे पदों की संख्या है यहाँ पर देखो, तो ये पदों की संख्या आपको दिखा रही है, अंक नहीं है। तो जो भी बाधिर लिखा गया और श्रवण शक्ति के हास वाले एक सौ दो उनके लिए पदों की संख्या, और बाकी प्र, जो है प्रमस्तिष्क अंगघात या उपचारिकता कुष्ठ या बौनापन ऐसे तरह के या एसिड आक्रमण वाले या मांसपेशी या दुष्प्रभाव वाले ऐसे लोग जो हैं उनके लिए एक सौ बाईस पद अलग हैं। स्वप्रमाणिकता और बौद्धिक जो निःशक्तता ऐसे तरह से उनके लिए जीरो जीरो हैं। और बाकी नीचे ये आप देख सकते हो बहुनिशक्तता जिसके अंतर्गत जो है प्रत्येक निःशक्तता के लिए अभिन्न अभिज्ञानिता पदों पर बाधिर जो है यहाँ पर अंधता सम्मिलित है, उसके लिए पचासी है। तो महिलाओं के लिए यहाँ पर सोलह सौ चार है, सैन्य जो है यहाँ पर वाले हैं भूतपूर्व सैनिक वाले तीन सौ सत्तासी हैं। इस तरह से कुछ जो है यहाँ पर अलग भी आरक्षण स्वरूप पद आए हैं। इधर बात करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो अनिवार्य जो है आपकी अर्हता एवं अधिमानी अर्हताएं जो है उसके बारे में यहाँ पर लिखा गया है। तो अनिवार्य अर्हता में क्या आता है, अभ्यर्थी को माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की इंटरमीडिएट परीक्षा या सरकार द्वारा इसके समरूप जो है कोई अन्य परीक्षा उत्तीर्ण की हो, तो बारहवीं पास होना जरूरी है। अधिमानी अर्हता में क्या है, उसमें यह लिखा गया कि जो है प्रादेशिक सेना जो है सेना में न्यूनतम दो वर्ष की अवधि तक सेवा की हो या राष्ट्रीय कैडेट कोर का जो बी प्रमाण पत्र प्राप्त किया हो, तो यह है अधिमानी अर्हता। यानी अन्य बातों के समान होने पर ऐसे अभ्यर्थियों को सीधी भर्ती के मामलों में अधिकतम जो है अधिमान दिया जाएगा। तो ये इसके बारे में लिखा हुआ है। तो बाकी आप देखिएगा तो जिसके पास भैया जो भी है वो अपना लगा सकता है। आ, बाकी आयु सीमा के संबंध में ये सब चीजें लिख दी गई हैं, चालीस वर्ष से अधिक ना हो, अट्ठारह वर्ष से जो है कम ना हो। आ, बाकी आप लोगों को ले चलते हैं आगे। और देखो कुछ चीजें और होती हैं, जैसे खिलाड़ियों को अधिकतम आयु सीमा में पांच वर्ष की छूट ये लोग दे रहे हैं। ऐसे करके और भी लोग होते हैं, जैसे भूतपूर्व सैनिक वाले, इनको तीन तीन वर्ष की मिलती है। तो अपना अपना आरक्षण और भी होता है, इनको भी दो तीन साल की छूट मिल जाती है। मान लो आप पचास से कुछ भी कम है तो तब भी आपको मौका मिल जाएगा, पचास से एक दो साल ज्यादा भी है तब भी मिल जाएगा। अपना आरक्षण भी अपनी कैटेगरी के अनुसार देख लेना। तो चयन का आधार आप देख सकते हो, ये सब लिखा गया है। तो लिखित परीक्षा भी कराई जाएगी। सामान्य हिंदी आपकी जो है प्रश्नों की संख्या इसमें पच्चीस होगी हिंदी के, और निर्धारित अंक भी पच्चीस होंगे, और साथ ही साथ गणित के पच्चीस होंगे तो पच्चीस अंक इसके भी होंगे। सामान्य ज्ञान के भी पच्चीस प्रश्न होंगे, पच्चीस अंक इसके होंगे, और आपका ग्राम्य समाज एवं विकास का पच्चीस अंक होगा, पच्चीस प्रश्न भी होंगे। तो दो घंटा यानी यहाँ पर समय है एक सौ बीस मिनट का, जो भी आप समझें। तो यहाँ पर सौ आपके प्रश्न होंगे, सौ अंक होंगे। तो यहाँ पर इस आधार पर परीक्षा आपकी जो लिखित कराई जा रही है और दो घंटे की परीक्षा। बाकी जो है यहाँ पर आपको बताना चाहेंगे परीक्षा के व, जो वस्तुनिष्ठ एवं बहुविकल्पी प्रकार के प्रश्न होंगे। साथ ही प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा, इस तरह से यहाँ पर लिखा गया है। तो बहुविकल्पी टाइप का ऑब्जेक्टिव पेपर होगा, लिखित में नहीं होगा। तो यहाँ पर आप लोगों को इसमें भी जो है कोई दिक्कत नहीं होगी। और लिखित परीक्षा एक पाली की होगी जिनमें प्रश्नों की कुल संख्या सौ होगी। तो समय आपका दो घंटा। इस तरह से आप लोगों को सारी जानकारी इसके संबंधित मिल गई है। अपनी भैया तैयारी में जुड़ जाइए, फॉर्म भर दीजिए अगर आपने पीटी का एग्जाम दिया था और आपके पास समय। बाकी पाठ्यक्रम के विषय में यहाँ पर आया, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो। हम पाठ्यक्रम में पढ़ पढ़ करके सुनाने वाले नहीं है, तो आप यहाँ पर एक इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसके नीचे आप इसका भी एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगर आपने पीटी का एग्जाम दिया, मैं फिर दोहरा रहा हूं, तभी आपका फॉर्म पड़ेगा, उसके अलावा आप सोचना भी मत, वो किसी काम का नहीं। तो बाकी अब आप लोगों को आगे ले चलते इस वाले मैटर को हमारे पास भेजा था सूरजकली बहन जो रायबरेली से आती हैं। और आज सुबह का वीडियो हम यहीं तक रखते हैं। उम्मीद करते हैं आपके उज्जवल भविष्य के लिए कि।